बीम आर्मी प्रमुक चंदर शेखर पर बीएसपी प्रमुक मायवती ने हमला बोला है मायवती ने एक ट्वीट में कहा चंदर शेखर उत्तर प्रदेश का रहने वाला है लेकिन नागरिक्ता संशोधन कानून CAA और राष्ट्रे नागरिक्ता रजिस्ट अनर्सी के खिलाब उत्तर प्रदेश की बजाए दिल्ली के जामा मस्जित के विरोध प्रदर्शन में शामिल होता है और अपनी जबरन गिरफ्तारी करवाता है क्योंकि वहाँ जल्दी विधानसवा के चुनाओ होने वाले है इसके जाती मायवती ने पार्टी के लोगों से अपील की कि ऐसे सभी स्वार्थी तत्वों, संगठनों और पार्टीों से हमिशा सचेत रहे मयवती ने कहा दलीतों का माना है कि भी मार्मी का चंदर शेखर, देरोधी पार्टीों के हाथों खेल कर खासकर जैन राज्यों में बीएसपी मजबूत है उन राजों में एक शर्यंत्र की तहट बीएसपी बार्टी के वोटों को प्रवावित करने वाले मुद्दे पर प्रदर्शन करता है और फिर जबरन जेल जाता है नागरेक्त संशोधन कानून के खिलाव प्रदर्शन के दोरान आगजनी और तोड़ फोड के लिए पुलिस ने शनिवार को भीम आर्मी के प्रमुक चंदर शेखर आजाद को गिरफतार कर लिया इसके अलावा शिक्रवार को विरोध प्रदर्शन के दोरान हिंसा में शामिल होने के लिए 20 आनी उपद्रव्यों को भी गिरफतार किया था पुलिस ने बयान जारी कर कहा हमने आगजनी तोड़ फोड और सारवजनिक संपत्ती को नुकसान पहुचाने के लिए भीम आर्मी के प्रमुक चंदर शेखर आजाद समेट 21 उपद्रव्यों को गिरफतार किया है आजाद भीड का नेतरत्व कर रहे थे पुलिस ने सीलम पुरहिंसाम के लिए 5 और दिल्ली गेट के पास पुरानी दिल्ली से 16 लोगों को गिरफतार किया है भीमानमी का विरोध शुकरवार की नमाज के बाद दोपहरे एक बज़े के बाद शुरू हुआ था जावा मस्जित में चल रहे विरोध प्रदर्शिन में आजाद ने भी हिस्सा लिया था हाला कि जब पुलिस ने उन्हें हिरासत में लेने की कोशिश की तो वो अपने समर्थकों के बीच ओजहल हो गये इसके बाद उनका और पुलिस का अपस में लुकाचिपी का खेल चलता रहा अब पुलिस ने आखिरकाराजाद को गिरफतार कर लिया है मावती पहले भी चंदरशेकर को बीजबी की साजिश कह चुकी है मावती ने कहा था कि चंदरशेकर बीजबे के शारू पर ये सब कर रहा है ये सब दलित वोटों को बाटने की कोशिश है जो कभी भी कामयाब नहीं हो पाएगी जए बाटने की साजिब भी कर रहा है